Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पाल वंश से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य और पाल राजवंश का संपूर्ण इतिहास पढ़ाएंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, यदि आप लोग इतिहास विषय के स्टूडेंट्स हैं तो आपको पाल राजवंश के बारे में अच्छे से पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि जो भी एग्ज़ाम कंपटीशन के जो भी एग्ज़ाम एग्ज़ाम्स लगते हैं उनमें पाल राजवंश के बारे में ज़रूर पूछा जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको पाल राजवंश के बारे में बताऊंगी कि पाल राजवंश कहाँ का राजवंश था और पाल राजवंश के शासक कौन थे और इन शासकों की क्या-क्या विशेषताएं थी, इन्होंने इतिहास में अपना क्या योगदान दिया, इन सभी बातों के बारे में हम पढ़ेंगे। तो देखिएगा, होता क्या है कि जब कन्नौज के सम्राट हर्षवर्धन और असम के राजा भास्कर वर्मा ने मिलकर गौड़ वंश को नष्ट कर दिया था, इसके बाद क्या होता है कि बंगाल में एकदम से अव्यवस्था फैल जाती है। वहाँ का अब कोई शासक नहीं था, बंगाल के देखरेख करने वाला कोई भी व्यक्ति नहीं था, तो वहाँ की जनता में एकदम से असंतोष आ जाता है। उसी समय क्या होता है कि वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ के जो सामंत लोग हैं और जो सामान्य जनता है, उन्होंने सर्वसम्मति से गोपाल नामक एक व्यक्ति को राजा बनाया था और ये गोपाल है एक सैनिक था। तो इसको 750 ईस्वी में बंगाल का शासक बनाया गया था। तो हम कह सकते हैं कि गोपाल है ये पाल वंश की स्थापना करता था। ठीक है, अब देखिएगा कि आपने त्रिकोणीय संघर्ष भी सुना होगा। तो दक्षिण में तो राष्ट्रकूट और उत्तरी भारत में पाल, गुर्जर-प्रतिहार दो राजवंश थे। ये तीनों क्या है कि कन्नौज के लिए लड़ाई करते रहते थे और कभी इस पे राष्ट्रकूट का शासन होता है तो कभी पालों का होता है तो कभी गुर्जर प्रतिहारों का होता है। ठीक है, और ये जो तीनों शक्तियां थी इनमें सबसे शक्तिशाली जो राजवंश था वो राष्ट्रकूट राजवंश था। ठीक है, तो हमने पहले गुर्जर प्रतिहारों और राष्ट्रकूटों के बारे में भी वीडियो बनाए हैं और फिलहाल हम पाल वंश के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो पाल है, इसने पाल राजवंश ने बंगाल और बिहार में अपना अधिकार कर रखा था। ठीक है, अब क्या होता है कि जो पाल राजवंश है इसके बारे में जो जानकारी प्रदान करने वाले जो स्रोत हैं वो कौन-कौन से हैं, ऐतिहासिक स्रोत हैं वो कौन-कौन से हैं, वो हैं अभिलेख और साहित्यिक लेख। ठीक है, तो अभिलेखों में क्या है, धर्मपाल का खलिमपुर लेख, देवपाल का मुंगेर लेख, महिपाल का मुजफ्फरपुर तथा वाघ तथा वाघगढ़ लेख, ठीक है, नारायण पाल का देवघर लेख। तो ये तो पालों की जानकारी के जो स्रोत हैं, अभिलेख स्रोत वो हैं। अब देखिएगा साहित्यिक स्रोत, तो अरब यात्री सुले अरब यात्री सुलेमान का लेख, तिब्बती बौद्ध गुरु तारानाथ का लेख, और आपका सोडल की उदय सुंदरी कथा, और संध्याकर नंदी का रामचरित ग्रंथ। इन अभिलेखीय और साहित्यिक स्रोतों से हमें पाल राजवंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। अब देखिएगा, हम पढ़ेंगे पाल राजवंश के बारे में जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं गोपाल, जो शासक था पाल वंश का संस्थापक, जो 750 से 770 ईस्वी तक शासक रहता है। तो गोपाल को पाल वंश का संस्थापक माना जाता है। गोपाल है ये बौद्ध धर्म का अनुयायी था। इसने ओदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी, ठीक है। तो देखिए छात्रों, होता क्या है कि जो पालों से पहले के जो शासक थे बंगाल में, वो क्या है कि बौद्ध धर्म के विरोधी थे, ठीक है। जैसे कि जो गौड़ शासक शशांक था, उसने बोधगिरी को कटवा दिया था, जहाँ पे गया में जो महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी उसको वो कटवा देता है, अर्थात वो बौद्ध धर्म के विरोधी थे। लेकिन जस्ट उसका उल्टा होता है कि जो पाल शासक हैं वो बौद्ध धर्म को मानने वाले होते हैं। पालों ने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार भी अच्छे से किया था। अब आता है आपका धर्मपाल। तो धर्मपाल है, इसने 770 से 810 ईस्वी तक शासन किया था और ये गोपाल का पुत्र तथा उत्तराधिकारी था। और धर्मपाल के लेखों में धर्मपाल को परम सौगात भी कहा गया है। और धर्मपाल ने परमेश्वर, परम भट्टारक और महाराजाधिराज की उपाधियां धारण की थी। और जो ये है आपका धर्मपाल, इसके दरबार में प्रसिद्ध बौद्ध गुरु तथा बौद्ध लेखक हरिभद्र सूरी रहते थे, जिन्होंने कई ग्रंथों की रचना की है, जिसमें से सदर्शन समुच्चय जो ग्रंथ है वह महत्वपूर्ण है। ये प्राकृत भाषा के विद्वान थे। अब देखिए देवपाल। तो जो देवपाल है वो 810 से 850 ईस्वी तक शासक रहे थे। सॉरी, मैं आपको देवपाल से पहले भी धर्मपाल के बारे में और भी मतलब आपको बताना चाहूँगी।
कि जो धर्मपाल है इसकी वीर गाथा नेपाल के ग्रंथों में आज भी मिलती है और जो सोडल है उसने धर्मपाल को उत्तरापथ का स्वामी कहा है। पाल वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक किसको कहा गया है? धर्मपाल को। तो पाल वंश का जो प्रथम शक्तिशाली शासक है धर्मपाल था। क्यों? क्योंकि जो गोपाल है उसको तो सिर्फ शासक बनाया गया था, उसने इतनी ज़्यादा आपाधापी भी नहीं करी। और फिर क्या होता है कि धीरे धीरे धर्मपाल है उसके समय तक आते आते उसका, उसने साम्राज्य का विस्तार भी कर लिया था और उसने इनसे मतलब जो गुर्जर-प्रतिहार हैं, आपके राष्ट्रकूट हैं, इनसे भी युद्ध किए थे, इसलिए अब यह शक्तिशाली शासक माना गया है। जो धर्मपाल है इसके शासन की सीमाएं बंगाल, बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश के कन्नौज तक फैली हुई थी। ठीक है, धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो आधुनिक भागलपुर जिले में है, इसी विश्वविद्यालय में इसकी मतलब धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की और जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय इसमें प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान अतीश दीपांकर रहते थे। ठीक है, और यह आपका विक्रमशिला विश्वविद्यालय कहाँ पे है? बिहार में है। ओके, अब देखिएगा अगला शासक आता है देवपाल। तो देवपाल ने 810 से 850 ईस्वी तक शासन किया था और यह धर्मपाल का पुत्र था। इसने अपनी राजधानी मुंगेर में बनाई थी जो बिहार में थी। परम सौगात की उपाधि इसने भी धारण की। प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान वज्रदत्त इसके दरबार में रहता था और जो वज्रदत्त है इसने लोकेश्वर की रचना की थी। देवपाल के सेनापति का नाम लवसेन था। इसने प्रतिहार शासक मिहिर भोज को पराजित किया था। ठीक है, तो देवपाल है इसने प्रतिहार शासक मिहिर भोज को पराजित किया था और यह भी बौद्ध धर्मावलंबी शासक था। और सुलेमान ने देवपाल को भारत का सबसे शक्तिशाली राजा बताया है। तो भारत का सबसे शक्तिशाली शासक सुलेमान ने देवपाल को बताया है। देवपाल, अब देखिएगा होता क्या है कि ये देवपाल के बारे में थी सूचना। अब आता है कि पाल राजवंश के पतन का काल, ये 850 से 988 ईस्वी तक रहता है। इसमें होता है क्या कि जो पाल राजवंश के जो भी शक्ति, जो भी शासक आते हैं वो सारे के सारे निर्बल होते हैं, शक्तिहीन होते हैं। उनके समय में किसी भी प्रकार का कोई भी साम्राज्य विस्तार नहीं हो पाया था। इन शासकों में कौन कौन होते देखिएगा, मतलब कि जो देवपाल है उसके बाद जैसे महेंद्रपाल, विग्रहपाल, नारायणपाल, राज्यपाल, और आपका गोपाल द्वितीय, विग्रहपाल द्वितीय, ये राजा बने, ये कमजोर शासक सिद्ध हुए, ठीक है। अब देखिएगा होता क्या है कि इन कमजोर शासकों के समय में राष्ट्रकूटों के इनके मतलब अच्छे से मौके पड़े और इन लोगों ने क्या किया, युद्ध किए और जो बंगाल सॉरी जो आपका पाल राजवंश था इसके साम्राज्य में भी इन लोगों ने अपना अधिकार कर लिया था। अब आता है महीपाल प्रथम, जो 988 से 1038 ईस्वी तक शासक रहता है। अब देखिएगा होता है क्या कि ये जो महीपाल प्रथम है ये विग्रहपाल द्वितीय का पुत्र था। इसके शासनकाल में चोल वंशीय राजा राजेंद्र चोल ने बंगाल पर आक्रमण किया था। क्वेश्चन आ सकता है कि महीपाल प्रथम के समय कौन से चोल शासक ने बंगाल पर आक्रमण किया, वो था आपका राजेंद्र चोल। महीपाल प्रथम है, इसको पाल वंश का दूसरा संस्थापक भी माना जाता है। क्यों? क्योंकि देवपाल के बाद सभी शासक कमजोर थे और पाल वंश भी पतनावस्था में था। इस स्थिति को महीपाल प्रथम ने पुनः मजबूत किया था, ठीक है। महिपाल प्रथम है, इसके समय में सारनाथ, नालंदा और काशी में अनेक बौद्ध विहारों का पुनर्निर्माण करवाया गया। इसने कई तालाबों और नहरों का भी निर्माण करवाया था। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो महिपाल प्रथम है इसके दरबार में बौद्ध विद्वान धर्मपाल रहते थे। और जो महिपाल प्रथम है इसने क्या किया था कि जो धर्मपाल था बौद्ध विद्वान, इसको बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए तिब्बत भेजा था, ठीक है। अब आपका आता है नयपाल, जो 1038 से 1055 ईस्वी तक शासक रहा। यह महिपाल प्रथम का पुत्र था। इसके शासनकाल में चेदी के कलचुरी राजा लक्ष्मीकरण और नयपाल के मध्य में युद्ध हुआ था। बस यही इंपॉर्टेंट बात है, घटना इसके काल की, नयपाल के काल की। फिर अगला शासक आता है रामपाल, जो 1077 से 1120 ईस्वी तक शासक रहता है। अब इसके काल में ये कौन था, सबसे पहले तो बताऊंगी रामपाल था कौन। ये है जो कमजोर शासक थे ना, उनमें से जो सूरपाल शासक था उसका ये उत्तराधिकारी था, ठीक है। तो होता क्या है कि देखिए, सॉरी मैं भूल गई, जो नयपाल है, जो आपका नयपाल है इसका काल 1055 ईस्वी तक रहता है। अब क्या हुआ कि 1055 से लेके 1077 ईस्वी के बीच में भी कई शासक आए, वो भी कमजोर शासक थे। वो शासक कौन कौन से थे देखिएगा, विग्रहपाल तृतीय, महिपाल द्वितीय, सूरपाल। और सूरपाल है ये एक हज़ार चौहत्तर से एक हज़ार सतहत्तर ईस्वी तक शासक था। लेकिन ये कमज़ोर शासक थे, इन्होंने कुछ भी शक्तिशाली कार्य नहीं किया था, ना कोई साम्राज्य का विस्तार इन लोगों ने किया था। अब आता आपका रामपाल, ठीक है, रामपाल है, ये है सूरपाल का उत्तराधिकारी था। इसने कलिंग व असम पर विजय प्राप्त कर ली थी और इसका जो सबसे प्रिय जो मित्र था वह था बंगाल का राजा यादव वर्मन, किसका? रामपाल का, ठीक है। अब आता है कि भाई रामपाल के बाद कुमारपाल शासक होता है, वो 1120 से 1140 ईस्वी तक शासक रहता है। फिर गोपाल तृतीय आता है जो 1140 से 44 तक, मदनपाल 1144 से ग्यारह ईस्वी तक और गोविंद पाल ग्यारह से ग्यारह ईस्वी तक राजा हुआ था। अब देखिए जो पाल कलाकार है वो कांस्य मूर्ति बनाने में दक्ष थे। पाल शासकों के काल में संत रक्षित व दीपंकर नामक बौद्धों ने तिब्बत की यात्रा की तथा धर्म स्वामी नामक बौद्ध तिब्बत से भारत आया था, ठीक है। बंगाल का अंतिम पाल शासक गोविंद पाल था, ठीक है, गोविंद पाल जो ग्यारह से ग्यारह ईस्वी तक राजा था। अब देखिएगा इसने चौहत्तर तक शासन किया और इसके बाद बंगाल में सेन वंश का उदय होता है और पाल वंश का पतन हो जाता है। तो देखिएगा इस वीडियो में हमने पाल वंश के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त की है और एग्जाम के दृष्टि से वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप लोगों के पास कोई भी सुझाव है हमारे वीडियो से संबंधित तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आगे के वीडियो में हम आपको बंगाल के सेन वंश के बारे में जानकारी प्रदान करेंगे। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।